आप देख रहे हैं TNB.
लंबे समय से चल रहे Karnataka के नाटक पर विराम लगते हुए BS Yediyurappa ने सोमवार को यानी आज मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा देने का फैसला ले लिया है। ध्यान देने वाली बात यह है कि आज ही Yediyurappa की सरकार बने दो साल पूरे हो गए हैं। इस दौरान वो रो पड़े और कहा कि उन्होंने हमेशा अग्नि परीक्षा दी है। सरकार के दो साल पूरे होने के मौके पर Yediyurappa विधानसभा में भाषण दे रहे थे। Yediyurappa ने इस दौरान कहा कि उन्होंने CM पद से इस्तीफा देने का फैसला किया है। वह आज दोपहर के समय राज्यपाल को इस्तीफा सौंपेंगे। BS Yediyurappa ने पुराने दिन याद करते हुए भावुक अंदाज में कहा, जब अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे तो उन्होंने मुझे केंद्र में मंत्री बनने को कहा था, लेकिन मैंने Karnataka में रहना चुना। बता दें कि Yediyurappa ने रविवार को ही यह संकेत दे दिया था कि उन्हें मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ेगा। उन्होंने कहा था कि रविवार या फिर सोमवार तक यह फैसला हो जाएगा। इस्तीफे का ऐलान करते हुए BS Yediyurappa ने कहा कि इन दो सालों में मुझे राज्य के लिए बहुत ज्यादा काम करने का मौका नहीं मिल पाया। उन्होंने कहा कि कोरोना संकट के चलते बहुत सी चीजें थम गई है और ज्यादा काम का मौका ही नहीं मिल पाया। इस बीच BJP चीफ जेपी नड्डा ने राज्य के प्रभारी Arun Singh से हालात पर चर्चा की है। राज्य में नए CM के चुनाव के लिए जल्द ही पर्यवेक्षकों की नियुक्ति हो सकती है, जो राज्य में विधायक दल की मीटिंग में हिस्सा लेंगे। इस बैठक के दौरान ही BS Yediyurappa के विकल्प के तौर पर नए CM का ऐलान किया जा सकता है। बता दें कि Yediyurappa के इस्तीफे को लेकर बीते दो महीनों से लगातार कयास लग रहे थे, लेकिन उनकी ओर से कई बार इसे खारिज किया गया था। हालांकि पिछले सप्ताह उन्होंने कहा था कि वीकेंड तक कोई बड़े संदेश हाईकमान की ओर से आ सकता है। इससे ये माना जा रहा है कि सरकार के दो साल पूरे होने के मौके पर Yediyurappa को Karnataka की कुर्सी खाली करने का संदेश मिल चुका है। इसके साथ ही आपको बता दें कि सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर एक खबर सामने आ रही है कि Karnataka मुख्यमंत्री पद में संभावित नामों से में बसवराज बोम्मई, मुरुगेश निरानी के नाम सबसे ऊपर है। ये दोनों ही लिंगायत समुदाय से हैं। इसके अलावा अश्वत्थ नारायण, आर अशोक, सीटी रवि और प्रहलाद जोशी का नाम भी चल रहा है। ऐसे में इस बात का खुलासा वक्त के साथ ही हो पाएगा कि आखिर इन सभी बहुचर्चित नामों में से कौन Karnataka का नया मुख्यमंत्री चुना जाता है। ऐसे में इसी के साथ देश और दुनिया से जुड़ी अपडेट्स के लिए TNB के साथ बने रहें। हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। साथ ही आप हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।